हाय एवरीवन, फिर से न्यू video स्वागत। और इस video में आपको दिखाऊंगा कि घर एक बार ही बनता है, दो दो बार नहीं बनता है और इतने पैसे भी नहीं है तो हर बार हम घर बनवा लें, तो घर एक बार बनता है। तो इस video में दिखाऊंगा आपको किस तरीके से आपको घर के अंदर ध्यान रखना है और किस तरीके से काम कराना है।
तो आपको इस video में जानकारी मिलने वाली है कि जैसे हम डीपीसी के ऊपर हम कॉलम बीम का काम करा रहे हैं, उसके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूँ इस video के अंदर। तो video को लास्ट से शुरू देखेंगे तो आपको फुल जानकारी इसके अंदर मिलेगी, कुछ आप सीख जाओगे। तो खड़े करने से इसका कॉलम तैयार नहीं होता है, इसमें बहुत सारे इसके अंदर काम आते हैं और इसी के बारे में आपको बता, बताने वाला हूँ। इसमें जो कॉलम हम लगाते हैं उसके अंदर क्या-क्या काम होते हैं और जब ये कॉलम बनके तैयार होता है तो इस video में आपको मैं बताऊंगा कि ये जो हम कॉलम बनाते हैं उसमें हमारा कितना टाइम लगता है खोलने में और कितने घंटे इसके लिए चाहिए, इसी के बारे में आपको इस video में बताऊंगा और किस तरीके से ये फर्मा सेट किया जाता है और इसमें सारी चीज़ आपको मिलेगी। खस के सूत लगा करके इसको भरना कैसे है वो सारी चीज़ इस video के अंदर आपको मिलेगी। तो आप इस video में देख रहे हैं, पहले आपको कॉलम खड़ा करना होगा। आप इस video में पहले देख रहे थे किस तरीके से खड़ा करना है और खड़ा करने में कितनी दिक्कत आती है। ये आप देख रहे हैं, इसमें ये थोड़ा सा आसानी से खड़ा हो जाता है। नौ बाई नौ का ये कॉलम पिलर है हमारा, ये जो फर्मा देख रहे हैं इसका, अगर नौ बाई चौदह का खड़ा करेंगे तो उसमें तो आपका पूरा तेल निकल ही जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा ये है, हमारा छोटा साइज है तो उसमें आसानी से खड़ा हो जाता है। अगर उसमें हम बड़ा साइज खड़ा करते हैं तो बहुत दिक्कत आती है। तो आपको सारे काम इसमें मिलने वाले हैं इस video के अंदर, क्योंकि इस video में आपको सारी चीज़ बताने वाला हूँ। आपने देखा था इससे पहले कि किस तरीके से इसे खड़ा किया है हमने और किस तरीके से इसका काम करना है। तो आप देख रहे हैं पहले इधर कॉलम नहीं है तो इधर ईंट रख के कहीं से भी आप शुरू कर रहे हैं कॉलम का काम, तो आपको एक पहले उसकी देखना होगा कि हमारा कॉलम आसार से आउट है कि नहीं। उसको एक बार आपको चेक करना है फीते से, क्यों मैंने आपको उसका इस video में दिखाया था पहले इसे लवा डालने से पहले इसको नापा है और नापने के बाद में इसको आपको लवा में करना होगा। तो आपको इस चीज़ का बिल्कुल विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि ये जो आप ध्यान रखोगे तो आप कभी भी गलती नहीं करोगे और ना आप पर कभी गलती होगी। इस video में आपको इसमें बैटरी को भी जानकारी मिलने वाली है और जो हमारे जो Mistri भाई हैं उनको भी फुल तरीके से जानकारी इसके अंदर मिलने वाली है।
तो ये जो video देख रहे हैं आप, इस video में क्या हो रहा है, इस video में हमारे जो फर्मे हम खड़े करते हैं, आपने देखा होगा कि एक साइड में हमारे काफ़ी कॉलम जो होते हैं उस पर हम एक साथ में फर्मे काफ़ी खड़े कर रहे हैं। तो आप देख रहे हैं इस साइड हमारे पांच फर्मे खड़े हो गए होंगे, जो उसमें हमने खाली फ़िलहाल खड़े कर लिए हैं। और वो करना क्या है कि जब हम खड़े उनको कर लेते हैं तो उनका विशेष ध्यान आपको रखना होगा। खड़ा करने से कॉलम पिलर हमारा कंप्लीट नहीं होता है, उसमें बहुत काम आते हैं। तो आपको करना क्या है, इस video को आपको फुल जानकारी मिलने वाली है। तो आपको जितने कॉलम खड़े करने हैं आपको पाँच, तीन, दस, आठ, चार, छः कितने भी खड़े करने हैं तो वो आपको खड़ा पहले कर लेना है।
तीन आ रहे बस। पूरा फ्रेंड आ रहा दीवार में। हाँ? फ्रेंड ये लो। अरे ये लो फ्रेंड।
उसकी जो चारों साइड जो होती हैं उनको बांध के रेडी कर लेना है।
ये तुम्हारी अंबानी का भाई।
अब उसके बाद हम करना क्या है, आपको करना यह है कि जब उसको हम कंप्लीट उसको कर लेते हैं तो उसका विशेष ध्यान रखना है कि हमारा जो कॉलम जो होता है इधर साइड में उधर साइड में आउट नहीं है।
अरे ये उतर गया।
तो उसकी जानकारी किस तरीके से आपको मिलने वाली है इस video के अंदर, तो आप देख रहे हैं पहले इसको नॉर्मल हल्का सा इसको पहले कॉलम जो हमारे टेढ़े होते हैं उनको सीधा कर लें हल्का सा। जब उनको हम कॉलम का हल्का सा सीधा कर लेंगे तो उसके बाद हम उनका काम आसानी से काम हो जाता है। तो इस video में आपको मिलने वाली है कि जब आप कॉलम खड़ा करते हैं तो आपने देखा होगा कि एक सेंटर से कॉलम नहीं आते, क्यों उसमें अंतर क्यों आता है, आप इसी video में आपको देखने वाले हैं। जब आप खाली कॉलम खड़ा कर लें तो उनको एक बार सूत लगा के उनको चेक कर लेना चाहिए कि हमारा जो कॉलम है आउट नहीं जा रहा है। तो उसको आपको विशेष ध्यान रखना है कि आप देख रहे हैं हमारे इस कॉलम से और आगे लास्ट वाला जो कॉलम है उनको मास से और यहाँ तक हमने सूत लगा के चेक करना है कि हमारा जो कॉलम है आउट है कि नहीं। तो हमने क्या किया इसमें इस, इस ये जो साइड वाला कॉलम हमारा शुरू वाला, इसमें हमने धागा बांध दिया है। तो हमारे जो कॉलम आउट हैं उनको हम इस सूत के हिसाब से उनको सेंटर करके जब इसमें काम शुरू होगा तो आपको हम सेंटर करके इसको दिखाएंगे कि आप जब देख रहे हैं कि हम धागा लगा के उनको एक्यूरेट करना है कि हमारा, तो धागे से ये पता चल जाता है कि हमारा जो आउट जो होता है उसको क्या है, हम जब भर के इसको कंप्लीट कर देंगे, भर में हम खोलेंगे तो हमारा जो दीवार जो लगाते हैं तो आपने देखा होगा कि हमारी जो दीवार कहीं लगती है और हमारा कॉलम आउट हो जाता है दीवार से। आपने देखा होगा तो वही चीज़ इसके अंदर जो कमी जो होती है वो कमी हमारी इसमें सही तरीके से करी जा रही है। तो आप देख रहे हैं हमारे जो कॉलम थोड़े से आउट थे, तो हमने क्या किया, उसको बाहर कॉलम खींच लिया है, क्योंकि हमारे जो कॉलम खड़ा था वो अंदर था, करीब एक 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 इंची लगभग आउट था। तो इनको इसी तरीके से आपको जब कॉलम का काम कर रहे हैं तो उनको क्या होता है, जब सूत उसको बांध लेते हैं तो उसमें हमारी दिक्कत भी नहीं आती है, क्योंकि उसमें क्या होता है, जो हमारी जो सेंटर से आप देखेंगे तो ये कॉलम तक सीधे एकदम एक सीध में आपके सारे कॉलम दिखाई देंगे, क्योंकि ये जो हमारा सूत से काम हो रहा है। तो इसी चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जब आपने जल्दबाजी में आप ऐसा नहीं करें कि आपके कॉलम आउट देखें और आपका काम पार्टी को पसंद नहीं आए, तो ये करने से हमारी लाइन ख़त्म हो जाती है। लाइन बनाने के लिए हमने मेहनत थोड़ी सी इसके अंदर करनी होगी। कहीं पे भी आप काम कर रहे हैं, करा रहे हैं, तो उनमें आप मेहनत से काम बिल्कुल करें और मन से काम करें, क्योंकि काम तो आपको अगली बार काम ही आपको बुलाएगा दूसरी जगह, और नहीं तो नहीं करेंगे ढंग से तो नहीं बुलाएगा। तो इसी विशेष ध्यान ध्यान रखना है आपको कि कोई भी काम कर रहे हैं तो उस तरीके से काम करना होगा। तो इस video आप देख रहे हैं कि ये जो हमारे आज एक दिन में हमने करीब से कम इसमें नौ बाई नौ के इसमें हमने दस कॉलम का काम किया है। इसमें हमारी जो दस कॉलम के एक दिन में हमने भराई इसकी की है, कोई मिक्सचर नहीं है। हमने हमारी लेबर से हाथों से माल बना के इसमें सारे दसों कॉलमों का काम एक दिन में हम किया है। अब इनसे लेबर बताता हूँ मैं आपको। लेबर हमारी दो मिस्त्री और तीन लेबरों ने दस कॉलम भर के कंप्लीट कर दिए हैं। आप देख रहे हैं किस तरीके से इसमें काम किया जा रहा है। तो आप जब देखते हैं तो इस तरीके से जब हमारे जो नौ बाई नौ का जो कॉलम होता है उसमें दिक्कत हमारी ये आती है कि हम जो भरने में जब उसको हम भरते हैं तो उसमें क्या होता है कि हमारे जो तसले से जो माल जाता है तो उसमें क्या होता है, जो तसला हमारा चौड़ा होता है उससे माल फैल जाता है। तो एक हमने टेक्निक लगाया था, हम बाल्टी से इसमें माल इसके अंदर डाला जा रहा है, तो इसमें क्या हमारा जो बाल जो होता है उसमें गिट्टी का काम होता है वो हमारा वेस्टेज में नहीं जाता है, क्योंकि उससे हमारी अच्छी तरीके से गिट्टी डल जाती है। आप देख रहे हैं किस तरीके से डल रही है, तो इसी तरीके से आप इस फर्मे के अंदर गिट्टी डल जाती है। और रेशुआ की बात बताएं तो मैं इसमें रेशुआ चला रहा हूँ, करीब हमारे लगभग करीब हमारे तीन तसले गिट्टी के और दो सले चम्बल के, एक सला सीमेंट का इसमें हम रेशुआ का काम चला रहे हैं। क्यों हम उसी हिसाब से।
कभी भी आपको एक गलती नहीं करनी है। देखो सीमेंट जो होता है पार्टी का लगता है, ठेकेदार का नहीं लगता है। आपको तरीके से काम करना होगा ध्यान से, क्योंकि आप उस तसले से आप माल नाप रहे हैं चम्बल गिट्टी, तो उसी तसले के हिसाब से आपको अंदर सीमेंट डालना होगा। ऐसा नहीं होता है कि आपने बड़े तसले से चीमर चम्बल नाप लिए, उसमें हमारे 3 तसले नहीं निकलते। अगर हम बड़े तसले से हम सीमेंट नापेंगे तो हमारे 2 तसले सीमेंट उसमें निकलेगा। उसी हिसाब को आपको करना क्या है कि आपकी जो गिट्टी जो हम बनाते हैं तो उसी हिसाब से आपको उसके अंदर गिट्टी का काम करना है। जैसे हम बड़े तसले से गिट्टी नाप रहे हैं तो उसी हिसाब, उसी हिसाब से आपको गिट्टी का काम करना होगा। तो आप जो देख रहे हैं कि हमारी जो इसमें पाड़ का ये है कि आप देख रहे हैं किस तरीके से घोड़ी पे हमने इसे जो फर्मे की एक साइड होती है उसको इस पे सेट कर लिया है और आराम से आसानी से इसका जो माल था हमारा आराम से जा रहा है। क्योंकि जो हम मिस्त्री जो होते हैं उन पे भी लोड नहीं पड़ता है, लेबर पे लोड नहीं पड़ता है, दिक्कत नहीं आती, सारी दिक्कत ख़त्म हो जाती है। तो इसमें क्या है कि थोड़ा सा दिमाग मारना पड़ता है, क्योंकि जब दिमाग तो मारते हैं पर उसका फल आपको मिल जाता है। तो इसी तरीके से आप जब काम कर रहे हैं तो इस चीज़ का सारी बिल्डिंग के अंदर ध्यान रखना होगा, किस तरीके से हमें काम करना है और किस तरीके से हमें इस काम के अंदर फ़ायदा होगा। तो देखो फ़ायदा और मुनाफा सब चलता रहता है, पर काम को आपको तरीके से करना है और इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें। और video अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और मिलते हैं हम अगली video में। Bye bye, tata.